असलाम अलेकुम मा यूट्यूब फैमली वेलकम बैक टू मैं चैनल तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग फ्रेंड्स पेट में गैस भरना दरसल जिसमें इजाफी हवा बर जाने की वज़ा से होता है अमुमन खाना जल्दी जल्दी खाने, खाना खाते वे बाते करने या कार्बोनेटी डिरिंक्स पीने की वज़ा से गैस की तकलीफ हो सकती है अगर ये गैसी जिसम से खारिज ना हूँ तो पेट में दर्द और पेट फूलने जैसे मसाइल होने लगते हैं फ्रेंस पेट में गैस बनने की बहुत सी वज़ुहात हो सकती हैं इन में से कुछ मैं यहां बयान करना चाहूंगी ताकि आप इन चीजों से परहेश करें और अपने आपको चाकोचोबन रख सकें फ्रेंस पहली बात तो ये कि आपको देखना होगा कि आपने अपने तरजे जिन्दगी और खाने पीने की चीजों का गलत इन्तखाब तो नहीं किया दूसरा ज्यादा मिर्च मसाले और चटपटी चीजों का बकसरत इस्तमाल करना जिसम में मुझूद बेक्टेरिया का गैस ज्यादा बनाना मेदे का डेरी प्रोडक्ट्स और शक्कर वगएर को जजब ना कर पाना आंतों में जरूरत से ज्यादा बेक्टेरिया बनना इन सब वजुहात की बिना पर आपको मुझूद की अलामात का सामना करना पड़ सकता है जैसा के चक्कर आना, बलड प्रेशर, मिजाज में बदमजगी, दड़कन का तेज होना, गबराहट होना, मुझ से बदबू आना, खटी डिकारे आना, कब्स होना, मसूडों का फूल जाना, मुझ में चाले और जबान का फट जाना ये तमाम अलामात मेदे में खराबी या गैस का मर्स होने की सूरत में रूनमा होती है, फ्रेंट्स वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए इसके इलाज की तरफ चलते हैं, वैसे तो ऐसी बहुत सी गिजाएं हैं, जिनके इस्तमाल से इस मरस से बचा जा सकता है, लेकि इस वीडियो में मैं आपसे सिर्फ दोन उसके शेयर करूंगी जिसे इस्तमाल करके आप इस मरस से निजात पा सकते हैं, सबसे पहले एक बरतन में डेड़ कप पानी डाल कर चुलहे पे रख दें, इसके बाद इसमें डालें चार से पांच ताजा पोदीने के पत्ते और एक बड़ी इलाइची, ये डालने के बाद इसे इतना पकाएं कि पानी एक कप रह जाए, फिर किसी चन्नी से चान कर इसे नीम गरम होने पर पी लें, पुदीना नजाम हजम से मतलका अमराज में मुफीद है, गिजा को हजम करता है, और रिया को खारिच करता है, भूख लगा वो पुदीने के इस्तमाल से जरा गुरेज करें, उनके लिए दूसरा नुस्खा बता रही हूं, वो ये इस्तमाल कर लें, तो इन्शाला उनको भी पेट में गैस के मसले से निजात मिल जाएगी, इसके लिए एक कप गरम पानी में एक से दो चमच पिसी हुई सौफ को मिल जब पानी थोड़ा ठंडा हो जाए तो पी लें, इसे खाने से पहले या बाद में पी सकते हैं, सौफ खाना जल्द हजम करने में हमारी मदद करती है, ये पेट के दर्द और सीने की जलन को भी खतम करती है, फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें, अपना और अपनी फैमली का बहुत ज्यादा ख्याल रखें, फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, आला हाफीज